हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आम आदमी बीमा योजना के बारे में। आम आदमी बीमा योजना क्या होती है, इसका फ़ायदा कौन उठा सकता है, नोडल एजेंसी कहाँ पर है, कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है और इस बीमा योजना का प्रीमियम कितना होता है। सबसे पहले तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी आपको उसके नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि आम आदमी बीमा योजना क्या होती है। भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के वित्त सेवा विभाग द्वारा शुरू की गई आम आदमी बीमा योजना एक सामाजिक सुरक्षा योजना है, जो कि ग्रामीण भूमिहीन परिवारों के लिए होती है। इस बीमा योजना के अंतर्गत ग्रामीण परिवारों को कई लाभ मिलते हैं, जैसे कि जीवन बीमा कवरेज का लाभ और राज्य के ग्रामीण भूमिहीन परिवार यानी कि जिनके पास कोई भूमि नहीं होती खेती-बाड़ी करने के लिए, उस परिवार के मुखिया को आंशिक विकलांगता के साथ-साथ स्थायी विकलांगता कवरेज भी दी जाती है। परिवार के एक कमाऊ सदस्य को कवरेज प्रदान किया जाता है और जिस भी व्यक्ति का बीमा किया गया है उसके नौवीं और बारहवीं क्लास में पढ़ने वाले बच्चों को जो एजुकेशन हेल्प है, जैसे कि स्कॉलरशिप वगैरह देना, ये भी उपलब्ध कराई जाती है। चलिए अब बात करते हैं आम आदमी बीमा योजना की एलिजिबिलिटी क्या है। इस बीमा योजना के लिए सदस्य की उम्र 18 साल से लेकर 59 ईयर की बीच होनी चाहिए। सदस्य आमतौर पर परिवार का मुखिया होना चाहिए। गरीबी रेखा के नीचे एक कमाऊ सदस्य होना चाहिए। व्यवसायिक समूह होना चाहिए और ग्रामीण भूमिहीन परिवार के तहत गरीबी रेखा से थोड़ा ऊपर होना चाहिए। इसके लिए अगर डॉक्यूमेंट की बात करें तो डॉक्यूमेंट में राशन कार्ड, पहचान पत्र, आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, जन्म प्रमाण पत्र या फिर स्कूल का कोई सर्टिफिकेट या सरकारी विभाग द्वारा जारी किया गया कोई पहचान पत्र, इन डॉक्यूमेंट्स में से आपको किसी एक डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। चलिए अब बात करते हैं कि आम आदमी बीमा योजना का प्रीमियम कितना देना होता है। आम आदमी बीमा योजना के प्रीमियम में दो सौ रुपये प्रति वर्ष देना होता है, जिसमें से कि प्रति सदस्य हर साल तीस हज़ार रुपये के कवर के लिए पचास प्रतिशत सामाजिक सुरक्षा कोष से आर्थिक सहायता दी जाती है। पचास प्रतिशत प्रीमियम शीर्ष ग्रामीण भूमिहीन परिवार के मामले में और पचास प्रतिशत प्रीमियम नोडल एजेंसी या फिर सदस्य को दी जाती है। राज्य सरकार, संघ राज्य क्षेत्र और दूसरे व्यावसायिक समूह के मामले में सरकार या फिर राज्य क्षेत्र द्वारा जो खर्च होता है वो उठाया जाता है। चलिए अब थोड़ा सा समझ लेते हैं कि नोडल एजेंसी क्या होती है। नोडल एजेंसी से मतलब होता है राज्य सरकार या फिर संघीय सरकार द्वारा योजना के प्रशासन के लिए एक नई नियुक्ति करना। वो आम आदमी बीमा योजना के तहत जिन भी व्यक्तियों का बीमा किया जाता है उनकी तरफ से इस योजना में काम करते हैं। अगर कोई व्यक्ति आम आदमी बीमा योजना करवाता है तो उसे क्या लाभ मिलता है? जिसमें से सबसे पहला फ़ायदा होता है कि अगर आकस्मिक मृत्यु हो जाए, बीमा कवर की अवधि के दौरान एक सदस्य की स्वाभाविक मृत्यु हो जाने पर जो जिस व्यक्ति का बीमा किया गया था, बीमित राशि जो तीस हज़ार रुपये है वो नॉमिनेटेड पर्सन को दी जाती है। दूसरा फ़ायदा होता है दुर्घटना से मृत्यु या फिर विकलांग हो जाना। अगर जिस व्यक्ति का बीमा किया गया है उस व्यक्ति के साथ कोई ऐसी दुर्घटना हो जाती है जिसमें उस बीमित व्यक्ति का कि उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है जिसने कि बीमा करवाया हुआ है, या फिर वो विकलांग हो जाता है, तो ऐसे में जो बीमा कवर की अवधि के दौरान दुर्घटना के मामले में जो सहायता प्रदान की जाएगी, अगर मृत्यु का मामला है तो पिछहत्तर हज़ार रुपये दिए जाते हैं। लेकिन अगर दुर्घटना के कारण वो व्यक्ति पूरी तरह से विकलांग हो जाता है, जिसमें दोनों आँखें या फिर कोई शरीर का कोई अंग पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है या एक आंख चली जाती है, तब भी उसे पिछहत्तर हज़ार रुपये की हेल्प की जाती है। या फिर दुर्घटना में एक आंख या फिर एक ही अंग की क्षति हो गई है या ख़राब हो गया है तो उसमें सैंतीस हज़ार रुपये की हेल्प करी जाती है। तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा होता है छात्रवृत्ति का लाभ मिलता है। फ्री में लाभ के रूप में नौवीं और बारहवीं क्लास के बीच में पढ़ने वाले जो अधिकतम दो बच्चे हैं उनको सौ रुपये प्रति बच्चे के हिसाब से छात्रवृत्ति दी जाती है। ये जो स्कॉलरशिप होती है इसका भुगतान वार्षिक रूप से प्रतिवर्ष महीने की पहली जुलाई और पहली जनवरी को कर दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो कि आम आदमी बीमा योजना क्या होता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.